आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गंदी काली हो चुकी टाइल्स को क्लीन करने का बहुत ही बढ़िया तरीका। तो फ्रेंड्स, तरीका होने वाला है बहुत ही ज़बरदस्त, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, आप देख सकते हैं ये टाइल्स कितनी पूरी तरह से गंदी हो चुकी हैं और कितना ज़्यादा पीलापन इनके ऊपर आ चुका है। तो फ्रेंड्स, आज मैं हम इनकी क्लीनिंग करूंगी, वो भी घर की ही चीज़ों से, और ऐसी क्लीनिंग आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसमें टाइल्स का कितना भी ज़्यादा गंदा पीलापन हो सब फटाफट से मिनटों में दूर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इन टाइल्स की क्लीनिंग अगर हम सामान्य तरीके से करेंगे तो हमको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और फिर भी ये पूरी तरह से क्लीन नहीं हो पाएंगी। लेकिन अगर मेरे बताए हुए तरीके से आप इनकी क्लीनिंग करेंगे तो फटाफट से क्लीन हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है दो चम्मच जितना वॉशिंग पाउडर और इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ लगभग दो चम्मच जितना ही खाने वाला सोडा यानी बेकिंग पाउडर। दोनों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स और इसके बाद फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी यहाँ पर हार्पिक टॉयलेट क्लीनर। इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो ये एक बहुत ही बढ़िया क्लीनर बनकर तैयार होगा। और अगर फ्रेंड्स इनमें से हम सिर्फ हार्पिक से टाइल्स की क्लीनिंग करेंगे तो, तो भी वो प्रॉपर नहीं हो पाएंगी, लेकिन अगर हम सारी चीज़ों को इस तरह से मिक्स करके क्लीनिंग करेंगे तो हमारी क्लीनिंग बहुत ही आसानी से हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद सबसे पहले मैंने हाथ पे बांध ली है एक पोलोथीन। अगर आपके पास ग्लव्स हों तो आप उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इससे हम हाथ के ऊपर थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर लेकर टाइल्स के ऊपर लगाते जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, जहाँ पर भी हमें लग रहा है कि गंदगी बहुत ज़्यादा है वहाँ पर हम थोड़ा ज़्यादा मिक्सचर यूज करेंगे और जहाँ पर कम गंदगी है वहाँ पर थोड़ा सा कम मिक्सचर लगाकर इसे हमें लगभग दो तीन मिनट के लिए छोड़ देना है फ्रेंड्स। ऐसा करने से जितने भी टाइल्स के ऊपर गंदगी है ना सब आसानी से फूल कर क्लीन हो जाएगी फ्रेंड्स, यानी कि हमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और हमारी पूरी टाइल्स जो है बिल्कुल आसानी से साफ़ हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हम जितनी भी हमारी टाइल्स हो सभी की क्लीनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ ही टाइल्स की क्लीनिंग करके दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, दो तीन मिनट छोड़ने के बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है एक स्टील वाला जूना, जो हम किचन में यूज करते हैं ना वही। आप चाहें तो सादे जूने से भी इसकी क्लीनिंग कर सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा जल्दी काम हो जाएगा। और ये देखिए, इस तरह से हम हल्के हाथों से इसे रब करते जाएंगे और हमारी टाइल्स के ऊपर जितनी भी गंदगी जमा होगी ना सब बिल्कुल आसानी से निकल जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम हल्का हल्का सा इसे रगड़ते जाएंगे। फ्रेंड्स, तरीका बहुत ही ज़बरदस्त है, तो एक बार आजमा कर ज़रूर देखें। और मेरा तरीका अगर आपको अच्छा लगे और वीडियो पसंद आए और आपको लगे कि वीडियो कहीं भी आपके लिए ज़रा सा यूजफुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल cook with Manvi को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स तरीका आपको कैसा लगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको साफ़ करके दिखाती हूँ हमारी टाइल्स जो है कितने अच्छे से हो चुकी हैं क्लीन। तो आप भी तरीके को फॉलो करके फ़ायदा ज़रूर उठाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा गंदी पीली टाइल्स थी वो सब हो चुकी हैं पूरी तरह से क्लीन। और मैं आपको दिखाती हूँ इन टाइल्स के अंदर से कितनी सारी गंदगी जो है वो निकली है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी टाइल्स जो है पूरी तरह से साफ़ हो चुकी हैं। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, bye bye and take care.